आपका स्वागत है India Public Khabar में और मैं हूं आपके साथ arjita mishra। Congress के सितारे एक बार फिर गर्दिश में दिखाई दे रहे हैं। पहले हरियाणा में जीत को लेकर ओवर कॉन्फिडेंस पर लगी चोट, फिर एक एक करके इंडिया गठबंधन के अपने बाकी साथियों से मिली लताड़ और फिर धीरे धीरे उत्तर प्रदेश और दिल्ली में लगा हाई वोल्ट का झटका। Congress bjp की जीत से ज्यादा परेशान अब बाकी चुनावी राज्यों में गठबंधन की बैसाखी पर टिके अपने Future को लेकर है। वहीं एक के बाद एक लगातार मिल रहे झटकों के बीच Congress के लिए गठबंधन को लेकर सपा चीफ Akhilesh Yadav ने एक बार फिर बड़ा ऐलान कर दिया है, जिससे Congress में हलचल तेज हो गई है। हरियाणा चुनाव में Congress की बेहद डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस के बाद जब बीते दिन samajwadi party की तरफ से UP उपचुनाव को लेकर छह सीटों पर बिना किसी तरह की आपसी चर्चा के प्रत्याशी उतार दिए गए, तो सियासी फिजाओं में इस चर्चा ने जोर पकड़ लिया कि UP में भी गठबंधन की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है और कभी भी इसकी ऑफिशियल Anouncement की जा सकती है। हालांकि सपा के 10 में से 6 ही सीटों पर फिलहाल प्रत्याशी उतारने के चलते एक अलग तस्वीर भी बनकर सामने आई थी कि शायद सिक्स is to four का फॉर्मूला अपनाते हुए Akhilesh Yadav ने 4 सीटें Congress के लिए छोड़ दी हों। लेकिन अब खुद Akhilesh Yadav ने बड़ा बयान देते हुए सारे कयासों के बादलों को हवा कर दिया है और सियासी हलकों में एक बार फिर इंडिया गठबंधन को लेकर चर्चा के बीच Congress के लिए UP के उपचुनाव की भी तस्वीर साफ हो गई है। हुआ यूं कि samajwadi party के संस्थापक और पूर्व रक्षा मंत्री मुलायम सिंह यादव की दूसरी पुण्यतिथि के मौके पर उनके गांव सैफई में उनके बेटे और सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav और पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव शिवपाल सिंह यादव मुलायम सिंह यादव की समाधि पर पुष्प अर्पित करने पहुंचे। इसके साथ साथ परिवार के बाकी लोग भी समाधि पर पहुंचे और उन्होंने श्रद्धांजलि अर्पित की। इस दौरान Akhilesh Yadav ने कहा कि आज हम लोग नेताजी को याद कर रहे हैं। उन्होंने इसी धरती से अपनी लड़ाई शुरू की थी, बाद में वो धरती पुत्र के नाम से जाने गए। मुलायम सिंह यादव ने समाज और राजनीति को दिशा दी है। समाजवादी विचारधारा से देश के लोगों को जोड़ा और लोगों को रास्ता दिखाया। हम सभी लोग उन्हीं के रास्तों पर चल रहे हैं। हमने संकल्प लिया है कि समाजवादी मूल्यों और सिद्धांतों को आगे बढ़ाकर लोगों का जीवन बदलने का कार्य किया जाएगा। वहीं Akhilesh Yadav ने Congress के साथ गठबंधन को लेकर चल रही खींचतान पर पहली बार चुप्पी तोड़ते हुए कहा कि ये सही समय नहीं है UP उपचुनावों पर चर्चा करने का, पर हमारा Congress और इंडिया गठबंधन से नाता बना रहेगा। उपचुनाव में सपा Congress के साथ मिलकर लड़ेगी।
यानी सपा चीफ Akhilesh Yadav ने ये चीज एकदम साफ कर दी कि UP में सपा अभी भी अपनी तरफ से गठबंधन के साथ गठबंधन धर्म निभाने के लिए तैयार है। हरियाणा चुनाव में Congress की करारी हार और UP में उपचुनाव के लिए छह सीटों पर सपा के प्रत्याशी घोषित किए जाने के बाद यह पहला ऐसा मौका था जब Akhilesh ने गठबंधन को लेकर चल रही सभी अटकलों पर अपनी तरफ से ब्रेक लगा दिया। हालांकि इससे पहले Congress और सपा के बीच बयानों की बढ़ी बेरुखी कुछ और ही इशारा कर रही थी। UP में Congress के प्रभारी अविनाश पांडे ने कहा था कि हम सभी दस सीटों पर होने वाले उपचुनाव की तैयारी कर रहे हैं। सपा के साथ सीट बंटवारे पर कोई चर्चा नहीं हुई है, ये मुद्दा हाई कमान तय करेगा। पांडे के मुताबिक पिछले कुछ दिनों से Congress 10 सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर संविधान बचाओ सम्मेलन कर रही है ताकि देश की सबसे पुरानी पार्टी के साथ साथ विपक्षी गठबंधन के लिए जमीन तैयार की जा सके। उधर सपा प्रवक्ता डॉक्टर आशुतोष वर्मा ने कहा था कि यह साबित हो गया है कि क्षेत्रीय दलों के बिना Congress bjp को हराने में सक्षम नहीं है। Congress ने हरियाणा में सपा का कोई जनाधार न बताकर अनदेखी की, फिर सपा मुखिया ने बड़ा दिल दिखाया और हरियाणा में कोई उम्मीदवार नहीं उतारा। महाराष्ट्र में हमारा संगठन है और हमारे विधायक भी हैं, लेकिन Congress UP के उपचुनाव में पांच सीटें मांग रही है। इसका मतलब यह है कि वो गठबंधन को आगे नहीं ले जाना चाहती। उनके प्रदेश अध्यक्ष 10 सीटें लड़ने का दावा कर रहे हैं, लेकिन उनके पास संगठन कहां है? 2022 के चुनाव के आंकड़ों पर नजर डालें तो जिन सीटों पर उपचुनाव होने हैं, सपा वहां पर कई सीटों पर पहले नंबर थी, जबकि Congress चौथे या पांचवें स्थान पर रही थी। वहीं इसके जवाब में Congress के प्रवक्ता अंशु अवस्थी ने कहा कि देश और प्रदेश के मतदाता ये बात समझते हैं कि बिना Congress के bjp को हराना मुश्किल है, इसलिए दूसरे राजनीतिक दलों के नेताओं को बयानबाजी करने से पहले राजनीतिक गंभीरता का ध्यान रखना चाहिए। इस समय देश में जो संवैधानिक संकट है उससे लड़ने के लिए हमें एक साथ आना होगा। हालांकि अब पुरानी सब बातों को छोड़कर सिर्फ Akhilesh Yadav के इस नए बयान पर गौर करें तो हम पाएंगे कि Akhilesh Yadav ने सभी तरह की खबरों पर फुल स्टॉप लगा दिया कि गठबंधन टूट जाएगा। लेकिन देखा जाए तो इसमें भी बड़ा पेच है। असल में सपा आरएलडी के अलग होने से पहले साथ मिलकर खैर और मीरापुर की सीटें लड़ रही थी, लेकिन अब इन सीटों को Congress को सौंपने पर विचार कर रही है। गाजियाबाद सदर और मीरापुर सीट के लिए सपा Congress को तैयार करना चाहती है। हालांकि दबाव बनने पर मीरापुर या खैर में से भी किसी एक ही सीट को Congress को देने की संभावना है। गठबंधन के तहत सपा खुद कुंदरकी की सीट पर चुनाव लड़ेगी, ऐसी भी चर्चा जोरों पर है। लेकिन सपा आरएलडी की पूर्व में लड़ी गई सीटें Congress के लिए छोड़ सकती है। गाजियाबाद सदर, जहां से 2024 में Congress ने लोकसभा चुनाव लड़ा था, वहां Akhilesh चाहते हैं कि Congress विधानसभा चुनाव में उतरे। उधर मीरापुर सीट पर जहां चंदन चौहान आरएलडी से जीते थे, सपा को लगता है कि Congress के लिए ये सीट बेहतर सौदा हो सकती है। Congress पहले से ही खैर विधानसभा सीट पर अपनी निगाहें गड़ाए हुए है। Congress ने चारू केन को अपने पाले में खींचा है, जो कि दलित समुदाय से आती हैं, लेकिन जाट परिवार की बहू है। पिछले विधानसभा चुनाव में चारू केन ने बसपा से पैंसठ हजार वोट हासिल किए थे।
खैर विधानसभा जाट बहुल क्षेत्र है, लेकिन ये सुरक्षित सीट रही है। ऐसे में Congress की पूरी कोशिश है कि चारू केन के जरिए जाट और दलित समुदाय दोनों का समर्थन जुटाया जा सके, जिससे कि सीट जीतने की संभावना बढ़ जाए। सामाजिक समीकरणों को ध्यान में रखते हुए Congress ने यह रणनीति अपनाई है। वैसे 10 में से सिर्फ 6 सीटों पर प्रत्याशी उतारना Akhilesh Yadav की एक स्ट्रैटेजी भी हो सकती है। कहा जा रहा है कि Akhilesh Yadav नहीं चाहते कि सपा की मुस्लिम परस्त छवि बन जाए। मुलायम सिंह यादव के दौर में भी सपा की बनी मुस्लिम परस्त छवि को लेकर bjp लगातार घेरती रही। इसका खामियाजा भी samajwadi party को उठाना पड़ा। इसीलिए Akhilesh Yadav ने सपा को मुस्लिम यादव की पार्टी से बाहर निकालने के लिए पीडीए यानी कि पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक का फॉर्मूला दिया है। मुस्लिमों की जगह अल्पसंख्यक शब्द का प्रयोग Akhilesh Yadav करते हैं ताकि bjp को घेरने का मौका ना मिले। और इसी रणनीति के तहत Akhilesh Yadav ने एक साथ 10 सीटों पर उम्मीदवार के नाम का ऐलान करने के बजाय पहली सूची में सिर्फ 6 नामों का ही ऐलान किया है और बाकी 4 सीटों पर टिकट होल्ड करके रखे हैं, क्योंकि सपा ने पहले ही फूलपुर से मुस्तफा सिद्दीकी और सीसामऊ से नसीम सोलंकी, जो कि इरफान सोलंकी की पत्नी है, उन्हें वोट दिया है। इसके अलावा कुंदरकी और मीरापुर सीट से भी सपा के मुस्लिम उम्मीदवार के चुनाव लड़ने की पॉसिबिलिटी जताई जा रही है। ऐसे में अगर सपा UP की सभी 10 सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान करती तो उनमें से 4 मुस्लिम चेहरे होने पर विपक्ष, खास करके bjp को घेरने का मौका मिल जाता। अब यहां आपको याद दिला दें कि लोकसभा चुनाव में सपा के साथ गठबंधन कर किस्मत आजमाने वाली Congress उपचुनाव में 5 सीटों की डिमांड कर रही थी, लेकिन Akhilesh Yadav ने Congress को विश्वास में लिए बिना ही 6 सीटों पर अपने उम्मीदवारों के नामों की घोषणा कर दी है। इसमें मझवा और फूलपुर सीटें ऐसी हैं जिस पर Congress उपचुनाव लड़ने के लिए मांग कर रही थी। हालांकि पश्चिमी UP की 4 सीटों पर सपा ने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान नहीं किया, लेकिन इस बात से भी इंकार नहीं किया जा सकता कि samajwadi party Congress के लिए इस वक्त कहीं ना कहीं टिट फॉर टैट वाले मूड में आ चुकी है, क्योंकि इससे पहले मध्य प्रदेश और हरियाणा के विधानसभा चुनाव में Congress के शीर्ष नेतृत्व के आश्वासन के बावजूद सपा को इंडिया गठबंधन के तहत कोई सीट नहीं मिली थी। इसलिए सपा UP में Congress के दावे को स्वीकार करने के लिए राजी नहीं हो रही। Congress की मध्य प्रदेश और हरियाणा की राज्य इकाइयों ने कहा था कि उनके यहां सपा का कोई जनाधार नहीं है। अब इसी लॉजिक के बेस पर सपा का कहना है कि UP में Congress का भी कोई आधार नहीं है। ऐसे में माना जा रहा है कि 4 सीटों पर भी गठबंधन के तहत Congress के हाथ मुश्किल से ही कुछ लग सकता है। बहरहाल उत्तर प्रदेश की 10 सीटों पर उपचुनाव को 2027 विधानसभा चुनाव का सेमीफाइनल मैच माना जा रहा है। लोकसभा चुनाव वाले प्रदर्शन को सपा उपचुनाव में भी बनाए रखना चाहती है ताकि 2027 के चुनाव में उसका माहौल बना रहे। इसलिए शहमात का खेल उपचुनाव से ही शुरू हो गया है। लेकिन अब Congress के लिए Akhilesh का अचानक दरियादिली दिखाना क्या Congress को रास आएगा और क्या सपा ने वाकई 4 सीटें Congress की दोस्ती बरकरार रखने के लिए छोड़ी है या फिर कोई और ही दाव है? इस पर आपकी क्या राय है कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। बने रहे India Public Khabar के साथ। हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।